हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें हर राम यह लड़की भी ना अरे इतनी तेज बारिश हो रही है किसी स्टैंड पर रुख जाती थोड़ी देर देख कैसे पूरे बाल गीले हो गए तेरे अरे जूएं पढ़ जाएंगी मा जब मैं कॉले से निकली तब तो बारिश हो ही नहीं रही थी अचानक से आधे रस्ते में शुरू हो गई हाँ हाँ सर्दिया शुरू होने वाली है न उसी का पेगाम लेकर आई है यह बारिश जान भी जल्दी से कमरे में आकर अपने कपड़े चेंज करके अपने गीले बालों को तोली से सुखाने लगती है और थोड़ी देर बाद उसकी सर में खुजली शुरू हो जाती है यह देखकर उसकी छोटी बेहन कुहू बोलती है क्या हुआ दीदी आप इतना सर क्यों खुजा रही हो जुए पड़ गई क्या जुए वो भी मेरे सर में पागल है क्या अरे मैं बारिश में भीग गई थी उसी वज़ा से खुजली हो रही है इतना बोलकर दोनों बेहने खाना खाकर सोने के लिए वापस कमरे में आती है और एक साथ सोने के कारण अगले दिन कुहू भी अपने सर में खुजली करने लगती है तब ही रम्या चाय लेकर अपनी बेटियों के कमरे में आती है और बोलती है कुहू, जानवी, उठो, चाय बीलो रम्या की बात सुनकर दोनों बहने अपना सर खुजाते हुए बोलती है गुड मॉनिंग मा क्या बात है? खाज खुजली की प्रत्योगिता हो रही ही क्या? तुम दोनों एक साथ अपना सर खुजा रही हो कुहू, तेरे सर में तो जुए नहीं है? मा, ये कारिस्तानी दीदी की है कल से अपना सर खुजा रही थी इनी से पूछो, मुझे नहीं है जुओं से दोस्ती करने का शौक कुहू बोल ही रही होती है कि सर खुजाते हुए जानवी के लंबे नाखोनों में अचानक से चार-पांच जुओं फस जाती है और उन्हें देखकर कुहू बोलती है ची, इतनी सारी जुओं मा, मुझे नहीं पता कि ये जुओं मेरे सर में कहां से आई जानवी बिना कुछ सोचे उन जुओं को बिस्तर पर फेक देती है ये देखकर उसके मा, रम्या उसी सर पर एक थपड मारती है तभी कुछ जुओं रम्या के हातों में भी लग जाती है जिसके बाद रम्या बोलती है से पहले कि ये जुओं तहल का मचा दे जानवी तो मेरे साथ चल रम्या जानवी का हात बकड़ते हुए उसे बात्रूम में ले कर आती है और रम्या बोलती है कुहू देख मेरे बटूए में पैसे रखे होंगे भाग कर जा और केमिस्ट के दुकान से मेडिकेर शेंपू लेया और तु यही रुक मैं भी आई इतना बोलकर रम्या किचन में जाकर नारियल तेल और कपूर मिक्स करके ले कर आती है और जानवी के बालो में लगाती है और कपूर के तेल के कारण बालो में खुझली के जख्म पर जलन शुरू हो जाती है और जानवी बोलती है आँ मा, आपने मेरे बालो में ऐसा क्या लगा दिया मुझे मिर्ची की तरह जल रहा है मा मैं सर धोलू प्लीज जादा ड्रावे मत कर जब मैं तेरे जैसी थी न तो मेरी नानी हर हफते मेरे बालों में कपूर और नारियल का तेल लगाती थी मा इससे जूओ से छुटकारा मिल जाएगा क्या अरे जूओ को मारने का ये रामबान इलाज है और अभी कुहू शंपू लेकर भी तो आ रही है उससे बजी कुची जूओ भी समाप्त हो जाएगी मा ये लो ले आई शंपू रम्या जल्दी से जानवी की जूओ वाले सर को मैडिकर शंपू से अच्छी तरह धोती है जिस कारण जानवी के बाल खिचने और तूटने लगते है और जानवी बोलती है आउच, मा क्या कर रही ही हो बाल तूट रहे हैं मेरे अरे गंजा करोगी क्या अगर तू आलसी नहीं होती ना तो आज तेरे सर में जूओ का खान दाने कठा नहीं होता अरे इतने लंबे बाल है तेरे इन्हें हफते में कम से कम तीन बार धोया कर क्या मा, अरे दीदी हफते में एक बार ही बाल धोले वही बहुत है, महीने में तो सर्द होती है इसके बाल इतने गंदे हैं कि इनी के कारण के सर में जूओं की सैना पल रही है हाँ एक तो ये आलसी निकम्मी महीने में एक बार सर्द होती है और वो भी ठीक से नहीं अरे पूरा डबा लगा दिया इसके सर में फिर भी बाल चिपचिप कर रही है मा और कितनी बेजती करोगी आप मेरी और कुहू तुझे मैंने एक चाटे में बेहोश न किया ला तो मेरा नाम भी जानवी नहीं मेरी छोड़ो दिदी देखो तुम्हारे सर की जूओं बेहोश हो गई होंगी रम्या जल्दी से जानवी का सर वोश करके जूओं वाली कंगी से सभी बेहोश जूओं को निकालती है तभी रम्या बोलती है जानवी मैं कंगी से तुझे जूओं निकाल कर देती हूँ तो जल्दी जल्दी मारी हो ठीक है मा रम्या लगातार जानवी को जूएं देती है और जानवी उन्हें फर्ष पर मारने लगती है तभी कुहू बोलती है जानवी दिदी तुमने इतनी जूओं की हत्या करके इस सफेद फर्ष को इन मासुमों के खून से लाल कर दिया आखिर इन जुओं की रगों में खुन भी तो जानवी का ही था आप दोनों को मेरा मजाग बनाने में बड़ा मजा आ रहा है न और कुहुत तु भगवान करे तेरी बालों में भी लाखो जुओं पढ़ जाए और तुझे इतनी खुजली हो इतनी खुजली हो कि तेरी रातों की नीध हराम हो जाए जब तु मेरी जगापर होगी न तब मेरे कलेजे को ठंडक मिलेगी दोनों बहनों को लड़ता देखकर रम्या बोलती है अरे ये मेरी बेटियों लड़ना बन करो और जानवी तू जो ये जूओ के लाशे बिची है ना इनका अंतिन संस्कार कर जल्दी मा जूओ का अंतिन संस्कार कैसा होगा आपको पता है ना कि मुझे ये पहेलिया समझ नहीं आती अरे दीदी सिंपल लाइजो लो और इस फर्ष को साफ कर दो इस तरहां जानवी की जूएं खत्म हो जाती है वक बीटता है और जानवी की शादी मोहित नाम के लड़के से हो जाती है जिसके बाद जानवी अपनी ससुराल आती है जहां उसकी सास कज्डी उसका घ्रह करवाते हुए बोलती है पहुरिया इन नए घर संसार में तुहार स्वागत है घ्रह परवेश के बाद बाकी की रस्में खत्म होती है जिसके बाद जानवी अपने पती मोहित के साथ कमरे में चली जाती है वक बीटता है जानवी बहु होने के सारे फर्ष बखु भी निभा कहीं है कहीं फिर से जुए तो नहीं पड़ गई इतना बोलकर जानवी किचन में काम करने लगती है लेकिन उसके सर में खुझली और बढ़ जाती है और शाम को जब वो अपने बालों की चोटी बना रही होती है तब ही उसकी ननत सुहानियों से बोलती है भाबी आप हर रो लांग निकालती है तब ही उसकी नजर काली और मोटी जुओं पर पड़ती है जिसे देखकर वो बोलती है छी भाबी आपके बालों में कितनी जुओं हैं कारे भूरिया तो हर बाल में धील है तब ही हम सोच रहे हैं कि मुहित्वा हर्दम आपन केस काय नोचत रहते हैं तो सुबा से शौम हो जाती है और फिर अंधिरा लेगन जानवी के सर की मोटी जुओं खत्म होने का नाम ही नहीं लेती जिस कारण वो उपकर बोलती है भाबी आपकी जुओं तो खत्म होने का नाम ही नहीं लेरी सुबा से हजारों निकाल चुकी हूं और आपके बालों में ब गिनत है मेरी तो कमरी टेड़ी हो गई जान भी जल्दी से किचन में जाकर सबसी काटती है और तब ही उसके सर में खुझली होने लगती है और उसे ऐसी खुझली करता देखकर उसकी सास कज़री किचन में आकर बोलती है बहुरिया एक काम कर तु पहले जीह भर कियापन कपार खुझा ले माजी आप मुझे ताने क्यों दे रही है अरे मैंने थोड़ी ना जुओ को कहा था कि आओ मेरे सर में बसेरा कर लो अरे मुझे खुझली हो रही है तो मैं क्या करूँ बहुरिया तू रसोई घर से बाहर जाकर पसर जा कहें कि यह जुवा तो हर कपार के उपर भी मन रहा थे और यह तू तो जानत है कि हम शाकाहरी है इससे पहले कि तो जुवा खाना के शोबा बढ़ा दे हम खुदे ही खाना पकाली है तू जा अपनी सास की बात सुनकर जानवी अपने कमरे में जाकर अपने सर को एक कपड़े से कवर करती है और बोलती है अब मेरे सर की जुवे इस कपड़े से बाहर नहीं आएंगी लेकिन इन जुवो ने काट-काट कर मेरा सर सुन कर दिया है समझ नहीं आ रहा ये कैसे खतम होंगी वक्त बीटता है और कजरी के कहने पर जानवी कभी अपने सर में सिरका कभी कभी निम्बू का रस और कभी फिट करी लगाती जिससे उसके सर की सभी जुएं मर जाती है लेकिन लीके वैसी ही रह जाती है और कजरी बोलती है जुओं का तो इलाज हुई गवा लेकिन इलीक अगर फिर से फुट गवा तो एक लीक फिर से जुओं के अविश्कार कर दी है अब इके भगावे खातीर हमके आपन घरेलू उपाय करे के परी कजरी लीकों को खतम करने के लिए अपने गाउं के तरीकों को आजमा कर जुओं वाली कंगी में धागा फसा कर बहु के बालों के सभी लिखों को निकाल देती है और जड़सी खतम कर देती है जिसके बाद जानवी के सर की सभी जूं, लेक और खुजले होने की समस्या अमेशा के लिए खतम हो जाती है और जानवी अपने लंबे बालों का अच्छी से खयाल रखने लगती है साथ ही अब वो हफते में तीन बार अपना सर्द होने लगती है दिव्या एक बहुत ही ज्यादा सुन्दर लड़की थी उसकी सुन्दरता देख कर लड़के उसकी आगे पीछे गूमते रहते थे उसकी परिवार में उसकी विद्वा मा रंजना देवी रहा करती थी दिव्या घर खर्ट के लिए एक मेडिकल शौप पर काम किया करती थी ऐसे ही समय बीथता जाता है और एक दिन जब दिव्या शौप से घर आ रही होती है तब उसकी मा उससे कहती है दिव्या सुन्दर तुझे लड़के वाले देखने आ रहे हैं तो अच्छे से तयार हो जाईयो क्या मा आप बीना अगर मैं शादी करके चली जाओंगी तो आपका ध्यान कौन रखेगा मेरा जितना ध्यान रखना था ना रख लिया तुने बागी का मैं खुद रख लूँगी मा क्या हो गया आपको आप ऐसे क्यों बात कर रही है मूँ बन कर अपना और जा यहां से इतना कहकर रंजना वहां से चली जाती है ऐसे ही अगली सुभा उनके घर सुलेखा देवी अपने बेटे अरजुन का रिष्टा लेकर आती है सभी लोग वहां घर में बैट कर आपस में बात कर रही होती है इतने में वहां पर हाथों में चाय नाश्ता ले दिव्या आती है और सुलेखा देवी के पैच होती है दोनों मा बेटे को दिव्या पहले ही नजर में पसंद आ जाती है साथ ही सुलेखा तुरंद उनका रोका कर देती है और चार महिने बाद शादी की डेट फिक्स करवा कर वहां से चली जाती है ऐसे ही समय बीचता जाता है और शादी का दिन नजदीक आने लगता है दिव्या के हातों में दुलहन की महंदी लग रही होती है महंदी लगने के थोड़ी देर बाद दिव्या की मा उसके पास आती है और उससे कहती है दिव्या मेरी बात ध्यान से सुन हा मा बोलो ना क्या बात है शादी के बाद तू अर्चुन को अपने करीब नहीं आने देगी समझ गई पर क्यों मा आप ऐसा क्यों कह रही है तू कोई आम लड़की नहीं बलकी एक किनर है मा आप मजाग कह रही है ना मेरे साथ मैं कोई मजाग नहीं कर रही यही सच है और आज मैं तुझे तेरे सक्चाई बता रही हूँ मा आखिर कब तक मैं सबसे अपना सत चुपाती रहूँगी एक ना एक दिन तो सब के सामने मेरे किनर होने की असलियत आही जाएगी ना मैं नहीं करूँगी यह शादी ठीक है फिर मत कर तू यह शादी और मैं अपनी जान दे रेती हूँ अब तू अपनी मा की लाश देखियो पड़ी हुई दिव्या की मा जबरदस्ती उससे बात मनमाल लेती है और ऐसे ही शादी वाले दिन किसी तरह से दिव्या और अर्जुन की शादी हो जाती है ऐसे ही समय बीथता जाता है और दिव्या अच्छे से अपने ससुराल की सारी जिम्मेदारियां बहुत ही अच्छे तरीके से संभाल लेती है और ऐसे ही एक रात अर्जुन दिव्या के लिए एक शाद ड्रेस लेकर आता है और उससे कहता है दिव्या ये दिखो मैं तुमारे ले कितनी सुन्द ड्रेस लेकर आया हूँ इसको पहन करके तो दिखाओ जी ठीक है आप थोड़ी देर रुकिए मैं अभी पहन कर आती हूँ दिव्या अर्जुन के लिए वो ड्रेस पहन कर आती है जैसे ही अर्जुन दिव्या को देखता है वो उसे अपनी बाहों में उठा लेता है और उसको बेट पर लिटा देता है जिसके बाद वो दिव्या की करीब आता है दिव्या उसे रोक कर पीछे की तरफ हटाते हुए कहती है अर्जुन जी रुकिए ना ये सब अभी नहीं फिर कभी क्या मतलब है तुमारा तुम मेरी पत्नी हो मैं जब भी तुमारे पास आने की कोशिश करता हूँ तुम मरसे दूर चली जाती हो जी शादी से पहले जब माने मेरी कुणली खुलवाई थी तो पंडित जी ने मुझे कहा था कि मेरी कुणली में दोश है और शादी के 6 महीरे तक अगर मेरा पती मेरे करीब आया तो उसकी जान को खत्रा हो सकता है इसलिए प्लीज आप मुझे थोड़ा दूर रहिए अर्जुन दिव्या की बात मान जाता है और ऐसे ही हसी खुशी प्यार से समय बीचता जाता है और एक दिन दिव्या के ससुराल में कुछ किन्नर आते हैं और वो सुलेखा देवी से कहते है हाई यही है तेरी बहु बहुत सुन्दर है इसे तो हम अपने साथ ले जाएंगे ए भगवान कहीं इनको पता तो नहीं चल गया कि मैं किन्नर हूँ अरे साब साब बोलो अरे बधाई लेने आई हूँ तेरे घर नई नवेली दुलन जो आई है बधाई लूँगी वरना तेरी बहु को ही ले जाऊंगी ये ले अपनी बधाई और अब जा यहां से पता नहीं कहां कहां से मूँ उठा कर आ जाते हैं ऐसे लोग अरे ऐसे लोगों को देखकर तो मेरा दिमाग इखराब हो जाता है मैं बिल्कुल भी बदाश नहीं कर सकती ऐसे लोगों को परमा जी ये भी तो भगवान का बनाया हुआ ही एक रूप है एक अंश है अरे ऐसे लोग तो श्रापित होते हैं श्रापित तभी तो भगवान ने इनका जनम किन्नर के रूप में दिया होता है इसलिए मैं नहीं चाती कि ऐसे किननर और ऐसे श्रापित लोगों का साया मेरे घर पे पड़े दिव्या अपनी सास की बात सुनकर वहां से चली जाती है और वापस से घर के कावों में लग जाती है ऐसे ही समय बीतता जाता है दिव्या को अब हर पर किननर होने की बात सताने लगती है ऐसे ही उनकी शादी को 6 महिने बीत जाते है और फिर से अरजुन उसकी करीब जाने की कोशिश करता है वो फिर कोई बहाना बना देती है जिससे अरजुन को उस पर शक होता है तो वो उसे बोलता है दिव्या, कल हम पूरी फैमिली हेल्ट चेक अप के लिए क्लिनिक जाएंगे तो तुम भी तयार है ना जी पर मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ एक काम कीजिए ना, आप और माजी चले जाएए आप दोनों करवा लिजी चेक अप मैंने कहा ना सबको जाना है, मतलब जाना है कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम मुझसे कुछ चुपा रही हो नहीं नहीं, मैं कुछ भी क्यों चुपाऊंगे आपसे ठीक है, हम सुभा चलते हैं चेक अप के लिए तो बस फिर कल रेड़ी रहना, मुझे और कुछ भी नहीं सुनना, समझी अगली सुभा, पूरा परिवार हेल्थ चेक अप के लिए हॉस्पिटल जाता है अरजन और सुलेखा का चेक अप होने के बाद दिव्या का नंबर आता है और दिव्या बोर्ड में चली जाती है डॉक्टर उसका चेक अप करती है तो उसके किनर होने का रास सभी के सामने आ जाता है सच पता चलने पर अरजन और सुलेखा कुसे से तिल मिला जाते है तीनों वापस घर आते हैं और घर आते ही अरजन दिव्या को एक जोरदार तमाचा जड़ देता है और बोलता है क्या तुम्हें पता था कि तुम्हें किनर हो सुनाईनी दे रहा किया तुम्हें जो मैंने पूछा हाँ, हाँ मैं जानती थी कि मैं एक किनर हो क्या, इतना बड़ा धोका दिया तुने हमें अरे बेशरम, कुलक्षणी, यही संस्कार दिया है तुझे तेरी निकम्मी माने मैं बहुत मजबूर थे माजी, मैंने जो भे किया, अपनी मा के कहने पर किया अहा, महरानी सोचा होगा कि शादी कर लेती हूँ धोके से और एक औरत की लिस्ट में आ जाओंगी अरे तु ये कैसे भूल गई, कि तु एक किनर है किनर माजी, ये सिरफ आपकी गलत फैमी है किनर सिरफ ढोल बचाने और तालिया बचाने के लिए पैदा हुए है अरे उनकी भी अपनी एक जिंदगी है वो भी अपनी एक अलग पहचान बना सकते हैं, समझी आप अब तुम यहां से जा सकती हो, और दुबारा अपनी शगल मत दिखाना मुझे अरे आप लोग क्या मुझे इस घर से निकालेंगे, मैं खुद यह घर छोड़ कर जा रही हूँ और याद रखना, एक दिन मैं अपनी खुद की नई पहचान बनाऊंगी और आस्मान की उचाईयों से भी उचा उड़ कर दिखाऊंगी सबको अरे तु जाए या ना जाए, तब भी हम तुझे धक्के मार के इस घर से बाहर निकाल देंगे, किन्नर कहीं की दिव्यार रोते हुए अपना ससुराल छोड़ कर इंडिया से बाहर चली चाती है और वहाँ घर बैठे, फैशन डिजाइनिंग की ओनलाइन क्लासिस लेने शुरू कर देती है और तरह तरह की ड्रेसिस डिजाइन करने के बाद, वो एक सोशल मिडिया साइट पर अपना फैशन डिजाइनिंग का पेज बना लेती है ऐसे ही समय बीट साचाता है और धीरे धीरे वो बड़े बड़े स्टार्स की ड्रेसिस को डिजाइन करना शुरू कर देती है और उसे खोब नाम मिलता है, वो खोब तरक्की करती है और अपने दम पर अपनी एक नई बहचान बनाती है दोस्तों अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा